गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम अपने इस वीडियो लेक्चर की शुरुआत एक बहुत अच्छी कोट से करना चाहते हैं जो यूएस के प्रेसिडेंट हुए हैं थियोडोर रूजवेल्ट। उन्होंने कहा था, believe you can and you are halfway there. अगर आप कोई काम करने की मन में सोच लें, विश्वास कर लें, दृढ़ निश्चय कर लें, यानी अगर आपने कोई काम करना है और उसका दृढ़ निश्चय आपने कर लिया है, विश्वास कर लिया है कि तो आधा काम तो वो अपने आप हो गए, यानी आधे रास्ते में तो आप पहुंच गए। तो प्लीज़ कोई भी काम करें उसके लिए दृढ़ निश्चय होकर विश्वास करें। चलिए, हमारा आज का जो टॉपिक है वो जनरल नॉलेज से भी मान सकते हैं और साइंस से भी मान सकते हैं। टॉपिक है what do you mean by an ocean, यानी हम इसमें हमारी पूरे वर्ल्ड में, पूरी अर्थ पे कितने ओशियंस हैं और उनके बारे में थोड़ा सा जानेंगे। अब पहली बात, पहला क्वेश्चन तो यही बनता है, what is an ocean, कि ओशियन आखिर है क्या। अगर हम ओशियन की बात करें तो an ocean is a large area of water, large area of water between continents. तो जो हमने देखा ये इंडिया बनी हुई है, यहाँ पे कहीं कुछ है, यहाँ पे कुछ है, तो इनके बीच में जो पानी है, इस पानी के जो हिस्से हैं इनको क्या बोलते हैं, एशियन ओशियन बोलते हैं। Oceans are very big and they join smaller seas together. तो जो छोटे छोटे नदियाँ, छोटे छोटे समुद्र हैं, वो सब इस इनसे ही मिल जाते हैं। तो इसमें क्या है, earth surface is covered 71% with water. जो पृथ्वी पर जो है 71% पानी ही पानी है, केवल 29% जो एरिया है उस पर लैंड या फॉरेस्ट वगैरह है। तो कितना पानी है, 71%। तो इस 71% का जो हिस्सा है उस हिस्से का भी 97, 97% जो पानी है वो ओशियंस में है। यानी जो 100% पानी हुआ उसका सेवन, 97% जो है ओशियन से आता है। अब ओशियंस यानी महासागर, सागरों के भी सागर, महासागर। अब ये कितने हैं, तो टोटल ये 5 हैं। अब इनको देखते हैं, Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Southern Ocean और Arctic Ocean. अब जब इनकी बात करेंगे हम तो इनके बारे में हम अच्छे से सारी टॉपिक्स को, सारी चीज़ों को जानेंगे। ये सब बड़ा कौन सा है, छोटा कौन सा है, उसी सीक्वेंस में लिखे गए हैं। तो सबसे पहला जो हमारा सबसे बड़ा है वो है Pacific Ocean. पैसिफिक यानी प्रशांत, पैसिफिक प्रशांत महासागर। अब ये प्रशांत महासागर से है, ये 1521, 1521 में एक पुर्तगाली नाविक हुए थे जिन्होंने इसकी खोज की थी। उनका नाम था मैगलिन। क्या नाम था? मैगलिन। तो ये क्वेश्चन जीके के उसमें भी आ सकता है। पहली, पहला क्वेश्चन तो सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो हम सबसे बड़ा largest महासागर जो largest ocean बोलेंगे वो Pacific Ocean है। क्या लिखा हुआ है यहाँ पे? largest एंड Deepest, सबसे बड़ा भी है और सबसे गहरा भी है। इसकी खोज 1521 में मैगलिन ने की, जो पुर्तगाली नाविक था। इसके बाद इसकी जो बाउंड्री है इतना बड़ा है, it touch the boundary of Asia, America and Australia continent. तीन कॉन्टिनेंट को ये कवर करता है, टच करता है। It's cover, अब देखिए कितना बड़ा है कि जितना पानी है उस पानी का लगभग 50%, आधा 46% अकेले Pacific Ocean में है। यानी अगर पृथ्वी पर 100% पानी है तो अकेला लगभग 50% मान के चलिए इसी में है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, तीन क्वेश्चन हो गए। मैगलिन ने इसकी खोज की 1521 में, largest और डीपेस्ट है। तीसरा 46% ये पानी को कवर करता है। अब एक क्वेश्चन और कभी-कभी जनरल नॉलेज में पूछ लिया जाता है, यह है चैलेंजर डीप या इसको मैरियाना ट्रंप भी, मैरिया, Mariana trench, यानी इतना गहरा इस टाइप का ये पॉइंट है, सबसे गहरा पॉइंट जो ये कहाँ पे है, ये इतना गहरा पॉइंट है कि छत्तीस हजार फीट नीचे है और ये भी Pacific Ocean में पड़ता है। तो Pacific Ocean के बारे में चार पॉइंट यहाँ पे हमने पढ़ लिए, जो जनरल नॉलेज के हिसाब से भी, और बच्चों को थोड़ा जानना चाहिए कि हमारे कितने ओशियंस हैं, और वो भी सीरियल नंबर से पूछ लेता है कि सबसे बड़ा कौन सा है, सबसे छोटा कौन सा है। सबसे बड़ा कौन सा हुआ हमारा प्रशांत महासागर। अब दूसरे की बात करते हैं। दूसरा जो है वो है Atlantic Ocean. कौन सा है? Atlantic Ocean. इस ओशन को अंध महासागर भी कहा जाता है। इसका सेकंड largest है, यानी पैसिफिक के बाद नंबर वन पे अगर पैसिफिक है तो नंबर टू पर अटलांटिक है। ये ओल्डेस्ट जितने भी अब तक ओशन है, सबसे पुराना जो खोजा गया था ये खोजा गया था। कवर्स अप्रोक्सीमेटली 20%, जितना पानी है उसका 20% पानी ये अपने पास रखता है। ये वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा बिजी, सबसे ज़्यादा बिजी ओशियन है, क्योंकि जो पैसिफिक है वो तो बहुत गहरा है, बहुत पानी है, बट इसमें इतना पानी कंपेयर नहीं है, और ये क्या सबसे बिजी है। और बिजी होने का कारण क्या है, ये अमेरिका, यूरोप, यानी जो मेन व्यापार होता है, जो मेन ट्रेड होता है, सामान इधर से उधर, यूरोप से, कहीं से यूरोप, अमेरिका, जो क्या डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, वो सामान मंगाते हैं, तो वो जो नाव शिप्स वगैरह चलती हैं वो सब इसी में होके जाती हैं। इसका जो शेप है वो एस शेप में है। और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, ये टाइटेनिक जो जहाज़ आपने सुना होगा, ये भी पता होना चाहिए, ये इसी ओशियन के अंदर डूबा था हमारा। चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं, हिंद महासागर। अब जैसा हमारे नाम से भी पता चल रहा है हमें, अगर हम देखेंगे इंडिया का नक्शा नीचे से ऐसे, जो नीचे ये पूरा ब्लू ब्लू हो रखा है, ये सब जो चीज़ें होती हैं यहाँ पे पानी पानी है, ब्लू मैप में जहाँ भी दिखा रहा है इसका मतलब होता है कि ये वाटर बॉडीज़ हैं, वाटर ही वाटर है। ये पूरा हिंद महासागर है। अब ये हिंद महासागर क्यों है? क्योंकि ये हिंदुस्तान की सीमा को टच कर रहा है। तो it is the only ocean name after any country. तो ये दुनिया का पहला ओशियन ऐसा है जो किसी देश के नाम पर इसका नाम रखा गया। इसमें भी लगभग 20% पानी है, यानी 19.8%। तो बाउंडेड बाय एशिया, इंडिया है तो Asia, Africa and Australia continent. अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे अब तक क्या चीज़ आई, नंबर वन पैसिफिक याद रखना चाहिए, उसके बाद अटलांटिक और उसके बाद हिंद महासागर, indian Ocean. ये तीनों के हमारे सीक्वेंस में याद होने चाहिए और इनको याद करने का भी एक बहुत सिंपल तरीका है, पी ए आई मतलब एस ए। अगर पांचों की बात करूं तो अभी हम तीन पे आए हैं, पी ए आई देखिए Pacific, Atlantic and Indian Ocean. अब हम जो दो बचे Southern Ocean और उसके बाद आर्कटिक, तो इनके बारे में बात करेंगे। तो सिंपल याद रहेगा, कभी इससे बच्चे भूलेंगे नहीं। पी ए I S A, यानी इससे क्लियर हो जाएगा सारा कि कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। ठीक है, चलिए अब फोर्थ नंबर पे आते हैं, वो है हमारा Southern Ocean. पहले इसका नाम अंटार्कटिक ओशियन था क्योंकि ये अंटार्कटिका द्वीप के आसपास था, उसी एरिया में पड़ता था, बट अभी इसका नाम बदल के Southern Ocean कर दिया गया है। ये फोर्थ नंबर पे आता है, fourth largest ocean, it is also called Southern Ocean. अब सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, सर्दियों के दिनों में मैक्सिमम क्या है, यहाँ पे बर्फ जमी होती है। क्या होती है यहाँ पे? बर्फ जमी होती है। अब इसका यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि कौन सा ओशियन ऐसा जहाँ पे डोल, जो हमारी पेंगुइन है, पेंगुइन की सबसे ज़्यादा जो स्पीसीज हैं, प्रजातियाँ, वो कहाँ पाई जाती हैं? Southern Ocean में पाई जाती हैं पेंगुइन की सबसे ज़्यादा प्रजाति। चलिए अब लास्ट टॉपिक है इसका पॉइंट हमारा Arctic Ocean. Arctic Ocean इसके या उत्तर ध्रुवीय, क्योंकि ये उत्तर ध्रुव पे, नॉर्थ पोल पे पाया जाता है, तो smallest ocean है। अब पूछा जाएगा सबसे बड़ा पैसिफिक, सबसे छोटा हमारा Arctic Ocean है। अब ये क्या है, पूरी साल हमारा मैक्सिमम एरिया जो है covered with ice, इसलिए इसको coldest ocean भी बोलते हैं। सबसे ठंडा जो अगर बोला जाए कि कौन सा है तो आर्कटिक है। वेरी लेस फोना, अब फोना क्या होता है? F A U N A, fauna का मतलब होता है जीव जंतु, ठीक है। और एक होता है वर्ड फ्लोरा, फ्लोरा का मतलब होता है पेड़ पौधे, यानी फोना यानी यहाँ पे बहुत कम जीव जंतु ये सब पाए, क्योंकि बर्फ़ ही बर्फ़ है तो जीव जंतु कहाँ से होंगे, ये सब चीज़ें नहीं होती। इसका देखो बर्फ़ है, हम जानते हैं बर्फ़ जो है जब पिघलेगा तो क्या पानी बनाएगा, तो लीस्ट सेलिन वाटर है इस ओशन, यानी जितने भी अभी तक हमारे महासागर हमने पढ़े हैं सबसे कम खारा पानी इसी का है। सागर किस लिए जाने जाते हैं, समुद्र किस लिए जाने जाते हैं? अपने खारेपन के लिए। तो इसमें सबसे कम खारा पानी होता है। अगर मैं कहूँ तो इसको हम sweet ocean भी बोल सकते हैं, क्योंकि इसका पानी खारा नहीं होता है। तो हमने अपने आपके आज के जो टॉपिक था उसमें पांचों महासागर के बारे में पढ़ लिया है। Number one Pacific, serial number के हिसाब से जैसे हमने बताया था अभी, पैसा, P A I S A, Pacific, Atlantic, Indian, उसके बाद हमारा सदर्न, उसके बाद आर्कटिक। ये सबसे बड़ा है, largest है और Deepest है। उसके बाद अटलांटिक है, ये सेकंड largest है, इसको सबसे बिजी ओशन माना जाता है। indian Ocean भारत के नाम पे पड़ा है। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, ये अगर मानो पचास परसेंट पानी रखता है, ये बीस परसेंट, ये बीस परसेंट। उसके बाद Southern Ocean साउथ में पाया जाता है, यहाँ पे मैक्सिमम क्या बर्फ़ होता है। लेकिन ये अंटार्कटिका जो, ये आर्कटिक जो है, सॉरी, आर्कटिक में क्या है, सबसे छोटा है, मैक्सिमम बर्फ़ ढका रहता है तो उसको कोल्डेस्ट बोलते हैं, और सबसे कम इसका पानी खारा होता है। तो आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पे ख़त्म करना चाहूँगा, और आप सब लोगों से उम्मीद है कि मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। Stay home, stay safe.